class12th के सभी बच्चों को Anuj Sir का प्यार भरा नमस्कार। रसायन पाठ पाठशाला ये एक इम्पोर्टेंट पाठशाला है और यहाँ पर हम यूपी बोर्ड की पूरी प्रिपरेशन कर रहे हैं। आज हम लोग आपको anumapan बताएंगे, तो आपको ये नया प्रैक्टिकल नंबर नेक्स्ट आपको लिखना पड़ेगा, यानी प्रैक्टिकल नंबर 8 आप यहाँ पर डाल लीजिए। तो यहाँ पर मैं प्रैक्टिकल नंबर, प्रैक्टिकल नंबर 8 लिखे दे रहा हूँ, आप लिख लीजिए आराम से, कोई दिक्कत नहीं होगी आपके लिए। ऐसा करता हूँ, थोड़ा मोटा करके यहाँ लिख देता हूँ प्रैक्टिकल नंबर, यहीं लिख रहा हूँ, नोट कर लीजिएगा। यहाँ लिखे दे रहा हूँ प्रैक्टिकल, प्रैक्टिकल नंबर, नंबर 8। मेरे अकॉर्डिंग ये प्रैक्टिकल नंबर 8 है और इसको आप ज़रूर नोट कर लीजिए भाई लोगों, ठीक है। और class12th के सभी बच्चे नोट करें कि सबसे पहले उद्देश्य लिखेंगे, जैसा मैं बता रहा हूँ वैसे ही करिएगा। पुरानी कापियों को छोड़ दो, मत पढ़ो पुराने पीछे, अब नई नई चीज़ों को देखिए आप, बदलाव हो चुका है। उद्देश्य से लगभग एम अपॉन ट्वेंटी, पहले एन लिखवाया जाता, लगभग M upon twenty ferrous ammonium sulphate का मानक विलयन बनाकर दिए हुए के एम एन ओ फोर, दिए हुए के एम एन ओ फोर लिखिएगा, दिए हुए के एम एन ओ फोर, मैं अंडरलाइन भी कर देना हूँ, दिए हुए के एम एन ओ फोर की सांद्रता ग्राम प्रति लीटर में ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पर M by twenty ferrous ammonium sulphate को यूज़ करना है, के एम एन ओ फोर की सांद्रता ग्राम प्रति लीटर में ज्ञात करनी है। सिद्धांत जो मैंने लिखा है बिल्कुल यही सिद्धांत आप डिट्टो छापिएगा। तनु एच टू एस ओ फोर की उपस्थिति में के एम एन ओ फोर है ना, के एम एन ओ फोर जो होता है वो मोहर लवण को फेरस सल्फेट में और ऑक्सीकृत कर देता है और स्वयं रंगहीन एम एन एस ओ फोर में अपचयित हो जाता है। Titration आपने लैब में किया हुआ, इसे हम लोग Titration भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Titration. ध्यान दे लो, कहीं पर अगर लिख लो, नोट कर लो, इसे हम लोग क्या बोलते हैं? Titration बोलते हैं, anumapan बोला जाता है, Titration बोला जाता है, हिंदी में anumapan बोला जाता है, anumapan बोला जाता है। नोट करो, बड़ा फायदा रहेगा आपको। Anuj Sir की बातों को मानो, नंबर 30 में 30 झक्कास है ना, इंपॉर्टेंट है आपके लिए। अब हम लोगों को क्या करना है, इसकी रिएक्शन लिख देनी है। क्या रिएक्शन होगी वो नोट करो। सब लोगों ने गलत रिएक्शनें लिख रखी हैं, अभी तक गलत ही लिखते हुए आए हो आप लोग, सही करो। बहुत दिनों से मैंने देखा है लोगों को, पुराने जो लोगों ने लिखवाया है बहुत गलत लिखवाया है, गलत नहीं लिखवाना चाहिए था। तो यहाँ पर टू के एम एन ओ फोर ले लीजिए आप, टू के एम एन ओ फोर ले लो, ठीक है। साथ में आप इसमें dilute H two S O four, eight dilute H two S O four डाल लो और मोहर लवण आप 10 डाल दो। तो ten, ten F E S O four लिया जाता है, ten F E S O four dot N H four का होल ट्वाइस, एन एच फोर का होल ट्वाइस एस ओ फोर लिया जाता है, ठीक है, डॉट छः एच टू ओ ये लिया मैंने। इसको हम लोग मोहर लवण बोलते हैं, इसके नीचे जरूर लिख देना ये मोहर लवण है। क्या है? मोहर लवण, या इसको हम लोग फेरस अमोनियम सल्फेट भी बोलते हैं। ये है आपका पोटेशियम परमैंगनेट। क्या है बेटा? ये पोटेशियम परमैंगनेट है, पर मैंगनेट बोला जाता है, पोटेशियम परमैंगनेट। अब इसको जब रिएक्शन कराओगे, ये डाइल्यूट एच टू एस ओ फोर है, जब रिएक्शन कराओगे तो सबसे पहले क्या बनेगा, के टू एस ओ फोर बनेगा साहब, ये लिख देना। फिर आपका two M N S O four जो मैंने ऊपर लिखा है, M N S O four बनेगा। फिर आपका बनेगा यहाँ पर फेरस सल्फेट को है ना ऑक्सीकृत कर देता है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ फेरस सल्फेट को ऑक्सी को कर दो, फेरस सल्फेट को मोहर लवण को फेरस सल्फेट, हम्म, हम्म, ठीक है, ऑक्सीकृत करवा दो तो यहाँ पर हो जाएगा। अभी मैं ऊपर सेंटेंस सही करूँगा यहाँ पर, तो यहाँ पर M N S O four हो गया, M N S O four के बाद बनेगा five F E two S O four का, F E two S O four का होल थ्राइस हो जाएगा, और प्लस यहाँ पर टेन एन एच फोर का whole twice N H four का होल ट्वाइस एस ओ फोर बनेगा, और साथ में बनेंगे sixty eight H two O. आप एक बार रिएक्शन को चेक जरूर कर लीजिएगा, बैलेंस है कि नहीं है, एक बात। दूसरी बात है कि यहाँ पर मैंने लिखा हुआ है जो आपका तनु सल्फ्यूरिक अम्ल की उपस्थिति में के एम एन ओ फोर मोहर लवण को, है ना, फेरस, फेरिक, फेरस सल, मोहर लवण के फेरस सल्फेट को फेरिक सल्फेट में ऑक्सीकृत कर देता है। ये बात आपको ध्यान देनी चाहिए, है ना। फेरस अमोनियम सल्फेट जो होता है वो फेरस अमोनियम सल्फेट को ऑक्सीकृत कर देता है। तो यहाँ पर मैं एक काम ये कर देता हूँ, थोड़ा सेंटेंस सही कर देता हूँ। यहाँ पर फेरस मोहर लवण के, मोहर लवण के कर दो, मोहर लवण के फेरस सल्फेट को, को ऑक्सीकृत कर देता है, ठीक है, और स्वयं जो है रंगहीन M N S O four में अपचयित हो जाता है। इस बात का ध्यान देना पड़ेगा, गलती नहीं होनी चाहिए, है ना। मैंगनीज जो हमें एक्चुअली में होता क्या है कि जो रिएक्शंस प्रॉपर होती हैं उनको एक बार हमें समझ लेना चाहिए, तभी लिखना भी चाहिए, ठीक। तो अब हमें क्या करना है, आगे बढ़ना है इसी के आगे। बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये वाला प्रैक्टिकल और आपको ज़रूर लिखना चाहिए, हंड्रेड परसेंट लिखना चाहिए। और कारण ये भी कि ये एक इंपॉर्टेंट में नंबर वन पे ही लिखवाया जाता है, ये बात भी ध्यान दो। अब इसके बाद क्या करना है, इसके बाद आपको वजन भी लिखना है। भाई वेट किया होगा तो वो भी तो लिखोगे, तो वेट नहीं लिखोगे तो यहाँ पर लिखो गणना। हेडिंग इसके बाद क्या बनाओगे, गणना बनाओगे। क्या बनाओगे भैया, गणना। विधि नहीं लिखी जाती, गणना। गणना का मतलब होता है कैलकुलेशन। गणना का मतलब क्या होता है, कैलकुलेशन। अब ये कैलकुलेशन आपने कैसे की इसको दिखाना चाहिए मेरे हिसाब से, जबकि किसी ने किसी भी किताब में नहीं दिखाई है। फिलहाल मैं आपको एक आइडिया दे देता हूं, आप इसी हिसाब से लिखिएगा, ठीक है। नंबर वन, पहली कैलकुलेशन आप क्या लिखोगे, वेइंग ट्यूब यानी तोलन नलिका का भार लिखोगे। कुछ भी लिख देना, तोलन मैं जो लिखा रहा हूँ वही लिख दो। तोलन नलिका, नलिका, तोलन नलिका का, भार आप लिख दीजिए। अब तोलन नलिका का भार मान लीजिए सपोज कर लेते हैं हम यहाँ पर 5.3 ग्राम है, ये मैंने लिख दिया। दूसरा पॉइंट लिखना, क्या लिखोगे, तोलन नलिका, तोलन नलिका, तोलन नलिका, तोलन नलिका, ठीक है, प्लस फेरस अमोनियम सल्फेट को शॉर्टकट में एफ ए एस, मोहर लवण को ऐसे लिख सकते हो, ये मोहर लवण का भार, तो यहाँ लिख देना मोहर लवण, मोहर लवण का, मोहर लवण का भार जब आप लिखोगे तो यहाँ पर आ जाएगा आपको। मान लीजिए दोनों मिलाकर के सपोज कर लेते हैं कि <clears throat> जो है वो एट पॉइंट, कुछ ले लीजिए, eight point six one two four gram आपने ले लिया, ठीक है। इसके बाद चले आइए, इसके बाद जब आप आओगे तो इसके बाद आप क्या करोगे, यहाँ पर थर्ड पॉइंट पर आ जाइए। थर्ड पॉइंट पे जब आप आओगे तो यहाँ पर लिख दीजिए आप खाली तोलन नलिका का, मान लो खाली आपने भाई लौट लिया, केमिकल यूज़ कर लिया, खाली तोलन, खाली तोलन नलिका, खाली तोलन नलिका, नलिका का भार, तो खाली तोलन नलिका का जो भार होगा वो आपको एकदम क्या होगा, थोड़ा सा बढ़ के आएगा, तो 5.4 है ना, मान लीजिए थोड़ा सा 5.34 मान लीजिए, या कुछ आगे और बढ़ा दीजिए डिजिट थोड़ी सी, चलिए 5.34 कर देता हूँ, तो यहाँ पर 5.34 समथिंग हो जाएगा। तो एक्चुअल में प्रयुक्त हुआ फेरस अमोनियम सल्फेट, प्रयुक्त हुआ, तो यहाँ लिख देना प्रयुक्त फेरस अमोनियम सल्फेट कितना हुआ, प्रयुक्त फेरस अमोनियम सल्फेट अब आपका बचेगा मात्र तीन दशमलव दो छः नौ दो ग्राम बचेगा, ठीक। तो इस चीज़ को आप ध्यान दीजिए। तो हम लोग यहाँ पर एम बाई, एम बाई कितना कर रहे हैं, ट्वेंटी कर रहे हैं ना, थर्टी कर रहे हैं, M by thirty, M by twenty कर रहे हैं या थर्टी कर लीजिए, एम बाई थर्टी कर लीजिए और एम बाई थर्टी पे ही लिखिएगा, ठीक है। उसमें हमने वजन आपका लिख दिया फेरस अमोनियम। अब कैसे वेट निकाला कि हमने इतना ही वेट करना है, तो आपको फार्मूला याद रहना चाहिए। मोलैरिटी इज इक्वल टू होता है, molarity is equal to weight, ठीक है, वेट अपॉन मॉलिकुलर वेट, यानी कि मॉलिकुलर वेट का मतलब ये W two upon M two ले लो, और आपको बनाना कितने में है, बनाना है आपको ऊपर एक हज़ार से गुणा कर दो और नीचे ढाई सौ लिख दो आप, दो फिफ्टी एम एल का है ना, तो यहाँ से दो, ये चार बार कट जाएगा, ये चार बार कट जाएगा, तो यहाँ पर अब आपका आ जाएगा M molar, molarity is equal to molar mass, तो ये डब्लू टू अपॉन हो गया आपका एम टू इंटू फोर। तो अब आपको डब्लू टू निकालना है, तो W two is equal to M, मतलब ये हो गया मोलर मास, एम एम कर दो मोलर मास, ये मोलर मास, ठीक है, मोलर मास रुक जाओ, M W is equal to हो जाएगा मोलैरिटी, रखो ऐसे ही गड़बड़ ना करो, मोलैरिटी मतलब एम हो गया इंटू मोलर मास, ये एम टू हो गया, और डब्ल्यू इज इक्वल टू ये हो गया डिवाइडेड बाई फोर हो गया, ये हो गया। तो अब इसका मोलैरिटी कितनी आपने ले रखी है, मोलैरिटी रखी है आपने एम बाई थर्टी, तो मतलब एक बटे तीस हो गई, गुणे नीचे चार हो गया। मॉलिकुलर मास थ्री नाइन्टी टू होता है, थ्री नाइन्टी टू होता है। तो अब आप इसे भाग कर लीजिए। देखो ये लगभग मैं अपने कैलकुलेटर से, मोबाइल के कैलकुलेटर से कर ले रहा हूँ, आप लोग भी एक बार इसको वजन को चेक कर लीजिएगा। रुक जाइए, बस एक मिनट का समय दीजिए, मैं कैलकुलेट करके आपको बताता हूँ। ये आ जा रहा है आपका तीन सौ बानबे भागे आपका एक सौ बीस है ना, एक सौ बीस, तो ये आ गया तीन दशमलव, यही ऊपर वाला आएगा, ये आ जाएगा आपका तीन दशमलव दो छः है ना, दो छः छः ग्राम, दो छः छः ग्राम आपका आ जाना चाहिए। तो यहाँ पर आप तीन दशमलव दो छः कर दीजिए, तीन दशमलव दो छः ग्राम आप कर दीजिए, ठीक है। इतना आपने वजन लिख लिया, वही ऊपर आएगा। तो ये आप बिल्कुल टेबल में कायदे से कैलकुलेट करके लिख दीजिएगा, लिख लेंगे ना। यहाँ से इतना मैं टेबल बनाए दे रहा हूँ, इस टेबल में इसे ब्लॉक कर देना और आप एग्जामिनर के सामने ये पता रहेगी कि वैल्यू सर ने निकलवाई थी। चलिए अब क्या करेंगे, जब ये वजन आ गया तो अब आप एक बार टेबल बना लेंगे बढ़िया सी। टेबल कैसे बनाएंगे देखो मैं आपको सिखाता हूँ टेबल, ठीक है। टेबल बनाइएगा और ये पीडीएफ आप डाउनलोड कर लीजिएगा, उसी से ही काम करिएगा, परेशान आप नहीं होना है आपको। यहाँ पर है ना, यहाँ टेबल में हेडिंग बना दूंगा, यहाँ से बना रहा हूँ, ये टेबल बना लेना, ठीक है। और इस टेबल में अब आप ऊपर हेडिंग पहले एक लाइन और इसे पूरी कायदे से टेबल बनाओ बढ़िया करके, एकदम बढ़िया से लिखना, चार पांच पन्ने ख़त्म होने चाहिए, एक पन्ने में नहीं होना चाहिए, नहीं समझ लेना डांट पिटनी वाली है आपकी। तो यहाँ पर ये ऐसे बना लो, ठीक है। उसके बाद चले आओ, फिर आप जो है ए, मच्छर राजा हमें क्यों काटने आ गए। इसके बाद आओ भैया, ये एक लाइन हमें यहाँ बना लेना है, फेरस अमोनियम सल्फेट का अमाउंट भी बनाना है। फिर आपका एक लाइन और बनानी पड़ेगी हमें यहाँ पर, फिर एक लाइन हमें इस तरीके से बना देनी है, ठीक है। तो इस तरीके से बना लीजिएगा। इसमें आप दो लाइनें डिवाइड कर लो, इनिशियल वैल्यू फाइनल वैल्यू, यानी थोड़ी सी लाइन बड़ी करो, इसे अंडू कर देता हूँ, सॉरी रीडू करो, ये रीडू हो गया। अब अंडू में इसको एक लाइन मुझे बड़ी बनानी, तो यहाँ पर मैं ऐसे कर देता हूँ, थोड़ी सी और, और थोड़ी सी बड़ी बनाऊँ, और थोड़ी सी बड़ी बनाऊँ, इतनी बना, अरे इतनी बनाने की कोशिश मैं कर रहा हूँ, थोड़ा सा समय दो आप, घबराना बिल्कुल नहीं, इतनी बड़ी बना दो, चलिए सही है। अब इसको भी दो हिस्सों में डिवाइड कर लेना कायदे से, यहीं पर से ऐसे करके डिवाइड कर लेना, है ना, बढ़िया लाइन बन गई। अब इनके अंदर लिख देना, पहले तो ऊपर हेडिंग बना लेना कि सांद्रता के, मतलब जो है ज्ञात सांद्र के सांद्रता के लिए विलयन के साथ अनुपात, ठीक है, ये बना लो। ज्ञात सांद्रण या सांद्रता के लिए यहाँ लिख दे रहा हूँ, ज्ञात, ज्ञात सांद्रता के लिए, ज्ञात सांद्रता के लिए ज्ञात सांद्रता के लिए, है ना, क्या बनाना के लिए anumapan तालिका, anumapan, anumapan तालिका लिख लो आप, anumapan तालिका। तो सब लोग इस वीडियो को शेयर करो दोस्तों तक, यही लिखना है। वो जमाने चले गए जब हाँ मियाँ फाख्ता उड़ाया करते थे। अब यहाँ पर एस सीरियल नंबर हो गया, यहाँ पर अब आपका वही फेरस अमोनियम सल्फेट का आयतन हो गया, तो यहाँ पर लिख देता हूँ एफ ए एस का आयतन, एफ ए एस का आयतन लिख लीजिए, एफ ए एस का आयतन लिख दो आप, ठीक है। और यहाँ पर आप लिख दो प्रारंभिक यानी इनिशियल वैल्यू, यहाँ पर फाइनल वैल्यू किसकी, के एम एन ओ फोर, भाई इसी की वैल्यू तो के एम एन ओ फोर की लिखोगे ना तो यहाँ पर के एम एन ओ फोर का ही अमाउंट आएगा। तो यहाँ पर लिख दो कि, अ, म, के एम एन ओ फोर का प्रारंभिक, के एम एन ओ फोर की का प्रारंभिक आयतन, का प्रारंभिक, आप पूरा लिखना प्रारंभिक आयतन, आयतन किसमें लिखना आयतन, मिलीलीटर में। और यहाँ पर के एम एन ओ फोर का अंतिम आयतन लिख देना, के एम एन ओ फोर का अंतिम आयतन लिख देना, अंतिम आयतन लिख देना, ये बात आप ध्यान दो बच्चा। और यहाँ पर विलयन का मान यानी कि जो मान आयतन आएगा के एम एन ओ फोर का एक वो लिख देना, यहाँ लिख देना के एम एन ओ फोर, के एम एन ओ फोर का मान, ठीक है, निश्चित मान जो आएगा वो लिखना। तो तीन रीडिंग निकालनी रहती है, पहली रीडिंग, दूसरी रीडिंग और तीसरी रीडिंग। तीन रीडिंग आपको निकालनी रहेंगी, तीनों रीडिंग में आपको वैल्यूज लिखनी पड़ेंगी और ये इंपॉर्टेंट है, ये बात भी ध्यान दीजिए। तो यहाँ पर मैं लिखता हूँ अपनी लैब में 25 एम एल का, तो 25.00 एम एल लिखना, यहाँ पर भी 25.00 एम एल लिखना, यहाँ पर भी 25.00 एम एल लिखना। यहाँ पर इनिशियल रीडिंग हर बार में 0.0 एम एल, ये ध्यान देना, काफ़ी सब गड़बड़ा जाएगी आपकी, बिल्कुल जैसा लिखवा रहा हूँ वैसे लिखिएगा। यहाँ पर जो आपको आयतन लिखना है वो आयतन जरा दिमाग से आप लिखिएगा। जैसे कि मान लीजिए मैंने यहाँ पर लिख दिया, सपोज कर लेता हूँ 24.4, यहाँ पर लिख दिया मैंने चौबीस दशमलव, सपोज कर लेता हूँ आठ, और फिर दोबारा लिख दिया 24.8। तो ये आखिरी की दो वैल्यू जिनको मैं अंडरलाइन कर रहा हूँ यही फाइनल वैल्यू बना दीजिएगा, या तीनों का एवरेज निकाल देना। तो यहाँ 24.8 मिलीलीटर एम एल सब में लगा दो, एम एल सब में लगा दो, तो ये आप लिख दीजिए आराम से। अब आपको सूत्र एक याद होना चाहिए, सूत्र एक याद होना चाहिए, वो क्या होना चाहिए, देखो आपका सूत्र क्या होगा, देखो बताता हूँ आपको। यहाँ पर गणना फिर करनी है दोबारा, तो गणना में लिखना M one, M one B one बराबर हो जाता है एम टू बी टू हो जाता है। एम वन आपने कितना लिया, ये 25 लिया, तो अपने आप भी कैलकुलेशन 25 है, सॉरी मोलरता आपने ली एन बटे तीस, गलती हो गई। तो यहाँ पर मोलरता आपको निकालनी, इसका के एम एन ओ फोर लिख लो, यहाँ पर यहाँ लिख दो के एम एन ओ फोर, ये निकालना है। और ये फेरस अमोनियम सल्फेट आपको दिया हुआ है, तो ये आपको एम वन निकालना है। वॉल्यूम कितना आपने यूज़ किया, वॉल्यूम आपने यूज़ किया है पच्चीस एम एल, नहीं चौबीस पॉइंट कितना यूज़ किया है। पहले आपको एन वन निकालना, N one M one B sorry M one B one is equal to M two B two लेना है। और अब आपने क्या करना है, आयतन निकालना पड़ेगा, वो मोलरता निकालनी पड़ेगी, तभी आगे की कहानी समझ में आएगी, तभी आगे की कहानी आपको समझ में आएगी। तो एक काम बच्चा ये करो, मैं एक काम ये करता हूँ कि उल्टा लिखता हूँ, यहाँ लिखता हूँ फेरस अमोनियम सल्फेट, यहाँ लिखता हूँ आपका के एम एन ओ फोर, कायदा रहेगा, है ना। इसकी मोलरता हमें पता है, मोलरता इसकी हमें पता है कितनी, एक बटे तीस है, एक बटे तीस लिख लीजिए कायदे से, एक बटे तीस लिख लो। और इसका वॉल्यूम पच्चीस एम एल अभी हमने यूज़ किया, पच्चीस बराबर हो जाएगा। एम टू हमें पता नहीं है, वॉल्यूम हमने चौबीस दशमलव आठ निकाला हुआ है, तो मोलरता बराबर हो जाएगा, एम टू बराबर हो जाएगा एक बटे तीस और ऊपर हो जाएगा, नीचे ही आएगा यहाँ पर चौबीस दशमलव आठ और ऊपर आ जाएगा पच्चीस। तो मोलरता कितनी आ रही है ये भी मुझे मोबाइल से कैलकुलेट करनी पड़ेगी। तो मोलरता आनी चाहिए, दिखा निकालता हूँ, मोलरता निकालता हूँ। तो ये हो गए पच्चीस भागे तीस, ये आया आपका, फिर भागे हो गया चौबीस दशमलव आठ, ये आएगी दशमलव जीरो तीन मोल प्रति लीटर आएगी, यानी कि जीरो दशमलव जीरो तीन मोल, मोल पर लीटर आ जाएगी, याद कर लेना इसे, ठीक है। अब हमें निकालना है सांद्रता, तो ये इसकी हमने किस, किसकी एम टू निकाली, तो के एम एन ओ फोर की सांद्रता क्या होगी, तो यहाँ लिख देना K M N O four, K M N O four की सांद्रता, सांद्रता ग्राम प्रति लीटर में, के एम एन ओ फोर की सांद्रता ग्राम प्रति लीटर में, प्रति लीटर में तो क्या आएगी, यहाँ होता है मोलर सांद्रता बराबर होता है मोलरता, मोलरता गुणे के एम एन ओ फोर की सांद्रता ग्राम प्रति लीटर में, तो इसकी मोलरता हो जाएगी, मोलरता गुणा यानी कि अणुभार हो जाता है, मोलरता गुणा अणुभार लिख दीजिएगा, ठीक। तो मोलरता कितनी है निकल के आई इसकी, ज़ीरो दशमलव जीरो तीन आई, ठीक है। उसके बाद इसका जो अणुभार होता है वो वन फिफ्टी एट होता है, गुणा कर लेना, तीन अट्ठे चौबीस, तीन पंजे पंद्रह, दो सत्रह, तीन एकम तीन और एक चार हो गया, और दशमलव दो यानी चार दशमलव सात चार ग्राम प्रति लीटर हमने घोल करके दिया था। एक बार गुणा और कर लेता हूँ, चेक हो जाएगा आपका, क्या हो गया, एक सौ अट्ठावन गुणे हो जाता है दशमलव जीरो तीन, चार दशमलव सात चार ग्राम, बिल्कुल एक्यूरेट आ रहा है, यही उत्तर होगा। तो लास्ट में आपको हेडिंग बना देना है परिणाम, लास्ट में आप हेडिंग बना दीजिए यहाँ पर परिणाम। तो यहाँ पर मैं रिजल्ट या परिणाम लिख देता हूँ। तो यहाँ मैंने परिणाम लिख दिया, इंग्लिश में आप रिजल्ट लिख सकते हो। रिजल्ट बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये वाला प्रैक्टिकल, जो लोग नहीं लिखेगा नंबर आठ पूरे कट जाएंगे, ये मान लो आप, ठीक है। तो यहाँ लिख देते हैं पोटेशियम दिए गए, दिए गए पोटेशियम परमैंगनेट के एम एन ओ फोर की सांद्रता, सांद्रता चार दशमलव सात चार ग्राम प्रति लीटर, ग्राम प्रति लीटर है, प्रति लीटर। तो ये मैंने एकदम कैलकुलेशन आपको कैलकुलेट करके बता दी, इसे आप लिख लीजिए और जो वजन हो वो उसको आप अंडरलाइन ज़रूर कर दीजिएगा। और पेन कोई भी बच्चा लाल पेन प्रयोग ना करे, है ना, ये बात मैं फिर बता दे रहा हूँ, कोई भी बच्चा लाल पेन प्रयोग ना करे, काला करिए, नीला करिए, हरा और लाल पेन बिल्कुल प्रयोग मत करिए। डायग्राम में लाल और हरा पेन प्रयोग में लाइए, ठीक है। तो इस तरीके के पूरा लिख लीजिए, इस पूरी पीडीएफ को मैं शेयर कर दूंगा आपको, ठीक है। वीडियो दोस्तों तक भेजिए और फटाफट प्रैक्टिकल पूरा करिए, जिससे आपको भरपूर नंबर मिले। अगर ये प्रैक्टिकल नहीं लिखा तो फिर आठ नंबर आपके समझ लीजिए चले गए, ठीक है। तो ज़रूर लिखिए इसको, मैं इसकी आपको पीडीएफ सेंड कर देता हूँ, ठीक, ओके बाय।